नमस्कार में दिक्षा सिंग बोल सकाई में आपका स्वागत है रात में सोते समय हर व्यक्ती सपने देखता है सपने शास्त के अनुसार हर सपने का कुछ ना कुछ अर्थ होता है सपने हमें हमारे भविश्य के बारे में संकेत देते हैं सपनों का मतलब अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी अधितर लोगों को सपने में साफ दिखाई देते हैं किसी को सपने में साफ फन उठाई दिखाई देता है तो किसी को डसते हुए कुछ लोग साप से जुड़े सपनों को शुब मानते हैं तो कुछ अशुब वही कुछ का मानना है कि जब व्यक्ति काल सर्प दोश से पीडित होता है तो उसे साप के सपने आते हैं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सपने में साप का डसना शुब होता है या अशुब यदि सपने में साप पीछा करता है पानी में तैरता है या फिर हाथ पैरों में लिप्टा दिखाई दे तो हो सकता है कि आप काल सर्फ दोश से पीडित हो ऐसे में आपको अपनी कुंडली दिखवा लेनी चाहिए इसी के साथ यदि साप के लगातार सपने आ रही है और सपने में आपको साप डस रहा है तो इस प्रकार के सपने भी काल सर्फ होनी का संकेत देते हैं अगर सपने में आपको साप काटता हुआ दिखाई दे तो भविश में आपको गंभीर बिमारी हो सकती है लेकिन अगर साप काटने में असफल रहे तो ये सपना शुब संकेथ है इसका मतलब है कि आप किसी काम में जीत हासिल करेंगे तो अगर आपको भी सपने में साप का दसना दिखाई देता है तो आप अपनी कुंडली को जरूर दिखाएं इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो को लाइक शेर करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा